प्राइब भवन का उद्धाटन करने के लिए कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष राहूल गांधी ने हामी भर दिये राहूल दस अगस्त को रायपूर आकर इस नय राजी उभवन का लोकार पढ़न तरेंगे कॉंग्रेस के इस नय भवन में पुराने भवन के अप्रिक्षा काफी जादा जगा है दो मंजिला नवनिर्मित भवन में करीब 24 कमरे हैं जिसमें हाल सहीद अन्य रूम भी सामिल है बिल्डिंग के पहले मंजिल में PCC अध्यक से सहीद अन्य विभागों के अध्यक्षों के कार्याले होंगे इसके अलावा एक मिटिंग हॉल भी बनाया गया है जिसमें पार्टी मिटिंग होगी इसके अलावा बाहर से आने वाले निताओं के लिए रेश्ट रूम भी बनाया गया है राजीव भवन में इस बार होने वाले विधान सवा चुनाओं के लिए वार रूम भी बनाया गया है जहांसे चुनाओी प्रक्रिया पर नचर रखी जाएगी वहीं दूसरी फ्लोर में मोर्चा प्रोपोस्ट के अध्यक छोग और पदाविकारियों के कार्याले बनाये गया है इस फ्लोर में मीडिया के लिए कॉन्फरेंस फॉल भी बनाया गया है साथ ही मीडिया विभाग का कार्याले भी दूसरी मंजिल पर ही बनाया गया है इसमें नीचे बेस्मेंट पार्किंग है इसके साथ ही इसमें इस भवन में जितना बना गया उसके लाओं हमने इसमें ओपन इसके साथ किया ति किसी प्रकार के कोई परशानी नहीं हो यह बहुत ही उच्छी तकनिकी में बनाया गया और हमारा कांग्रेस की आकांग्षाओं का भवन है यहां से माने वाला चुनाव लड़ेंगे अ यहां सिर्फ पारलाई के पहर है और यहां में बैठाग बेवस्ता की गई मिटिंग बेवस्ता अभी यहां पर रुकने वाला जो आने वाले फ्लोर में की जाएगा अभी नहीं बना है